हेलो फ्रेंड्स आज आप से ये देखें ये करोटन की लीव्स हैं तो इनको आज हम ग्रो करेंगे पानी में तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं करोटन को पानी में कैसे ग्रो करें तो ये देखें ये मैंने कुछ लीव्स ले ली हैं करोटन की फ्रेश और ये म इसमें थोड़ा सा वार्टर ले लूँगे यह देखिए सिर्फ पानी है यह और यह लीव्स हैं इस तरह से जो इनका नोड वाला एरिया है उसको हम पानी में डिप करके रखतेंगे तो यह देखिए इस तरह से ले ली है मैंने और इस पे मैं रबर्ट बैंड लगा रही हूँ इसलिए कि यह इधर उधर न हिले हैं इसमें लेक जेंगा ही रहें तो इसलिए मैंने इसमें रबर्ट बैंड लगा के इस तरह से पानी में डिप करके रख देंगे सेमी शेड में देखे फ्रेंड्स दस दिन हो गए हैं मुझे इसको इस तरह से रखे हुए पानी एक बार पीछ में एक या दो बार चेंज कर देंगे अगर आपको लगे कि पानी गंदा हो रहा है तो उसको आप चेंज कर दें तो यह देखे फ्रेंड्स इनमें रूट स्टार्ट हो गई है इस तरह से कुछ लीवस तो अभी नहीं आई हैं कुछ में और कुछ में आ गई हैं तो देखे कितने अच्छे से इनोंने रूटिंग स्टार्ट कर दी है अपनी तो अब हम क्या करेंगे अब हम इनको मिट्टी में लगा सकते हैं डारेक्ट इस तरह से जिन जिन लीवस में रूट्स आ गई हैं उनको हम मिट्टी में लगा सकते हैं लेकिन अगर आप चाहें तो ऐसे कर सकते हैं कि पहले कुछ दिन के लिए यह मैंने मिट्टी ली है और मिट्टी को आप उसी पानी में डाल के रख छोड़ दें यह देखिए यह थोड़ी सी ड्राई मिट्टी है को यह है कि थोड़े सा और आप इसमें डाल के रख देंगे तो जो रूट्स हैं वो मिट्टी में हैबिच्वल हो जाएंगी थोड़े सी मिट्टी और वाटर दोनों से अभी तो यह सिर्फ वाटर में ही क्योंकि ग्रो होई है तो थोड़ा सा रिस्क रहता है डारेक लगाने पर तो यह देखिए इस तरह से मैंने इनको मिट्टी डाल दिया पानी में और मैं रख दूँगी दो चार दिन के लिए और ऐसे ही जोड़ देंगे तो उसके बाद देखते हैं फिर हम इनकों ग्रोथ कैसी रहती है तो यह मुझे डाले हुए इसको टोटल फिफ्टीन डेस हो हैं मतलब पांच दिन और हो गए हैं मिट्टी डाल के जब मैंने रखा था तो यह देखिए फ्रेंट्स इन्होंने और अच्छे से अपने रूटिंग स्टार्ट कर दिया है कितने अच्छे से ग्रोथ हो गई है इनकी तो अब हम इनको डारेक्ट मिट्टी में लगा देंग अगर आपके यहां की सोईल ड्राई है हार्ड है तो आप उसमें थोड़ी सी सेंड मिक्स कर सकते हैं और अगर इस तरह की मिट्टी है तो आप डारेक्ट उसमें लगा सकते हैं तो यह मैंने लगा दिया है वाट्रिंग कर देंगे और इसको सेमी शेड में रख देंगे फ्र मैंने इसमें वार्टरिंग कर दिया और अब हम इसको ऐसे ही चोड़ देंगे जब इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी तो फिर हम इनको दूसरे पॉर्ट में शिफ्ट करेंगी अभी थोड़ा टाइम लगेगा उसमें तो उसके बाद जब यह अच्छे से अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर देंगे तब ओके फ्रेंड्स बाई